नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि Play Store Me Payment Method Add Kaise Kare या कोई भी पेमेंट मेथड कैसे उसमें जोड़ें ताकि आप कोई एप्लीकेशन परचेज़ कर सको या अदर चीज़ कर सको। तो कैसे करना है आइए जानते हैं। सबसे पहले प्ले स्टोर को ओपन करें। आपके पास ये वाला पेज आएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा ऊपर की तरफ एक गोल आइकन, आप इस पर टच करें। यहाँ पे आपको मिलेगा पेमेंट एंड सब्सक्रिप्शन, आप इस पर टच करें। पेमेंट मेथड पे आप टच करें और यहाँ पे आपके पास कुछ ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पे आपको पेमेंट मेथड ऐड करने के कई सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, तो आप जो करना चाहते हैं वो यूज़ करें। हम यहाँ पे क्रेडिट और डेबिट कार्ड यूज़ करेंगे। हम इस पर टच करते हैं। यहाँ पे कह रहा है अपना कार्ड नंबर डालिए, तो हम अपना कार्ड नंबर एंटर कर देते हैं। तो यहाँ पे हमने अपना कार्ड नंबर एंटर कर दिया है, मंथ एंटर कर दिया है जब वो एक्सपायर होगा, सीवीवी एंटर कर दिया है, बाकी डिटेल एंटर कर दी है, आप देख सकते हैं। आपको भी कर देना है। सेव ऑप्शन पे आपको टच करना है, थोड़ा सा वेट करना है यहाँ पे, और यहाँ पे आपका जो कार्ड है वो ऐड हो जाएगा। पर यहाँ पे ये अनअवेलेबल दिखा रहा है क्योंकि हमारा जो कार्ड है वो गलत कार्ड था, यानी वो कार्ड वर्किंग नहीं है, इसलिए यहाँ पे दिखा रहा है। पर आपका जो कार्ड है वो ऐड हो जाएगा, आप डिटेल एकदम सही डालिएगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।